नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल firstinvestment पे। एंड आज की टॉपिक है कि हम लोग कल कौन से STOCKS पे ट्रेड कर सकते हैं, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। निफ्टी की बात करें तो क्या निफ्टी अपने 50,000 के लेवल पे पहुंच सकता है? 15,000 का लेवल क्या वो टेस्ट दोबारा कर सकता है? इसके बारे में बात करेंगे। प्लस कल एक्सपायरी है, किस तरीके से ट्रेड करना है, क्या अपॉर्चुनिटी लेकर चलनी है, सारी बातें करेंगे। उससे पहले मैं एक इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को बताना चाहूंगा कि पर्सनली जो STOCKS मैंने बाय कर रखे हैं, जो मैंने अपने क्लाइंट्स को बाय करवा रखे हैं, वो पूरी की लिस्ट मैंने एक अलग सी वीडियो में शेयर कर रखी है। वो वीडियो मैंने ऑलरेडी पोस्ट कर रखी है, आप डेफिनेटली जाके उस वीडियो को देखिएगा, हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगी, या जैसे ये वीडियो का एंड होगा यहां पर आपको वीडियो शो कर जाएगी, आप उसे जाके डेफिनेटली देख सकते हैं। उसमें मैंने आप लोगों को 10 STOCKS बता रखे हैं जो आप पूरे महीने भर के लिए होल्ड कर सकते हैं, मई एंड तक के लिए, जो आपको डेफिनेटली बहुत बढ़िया फायदा दे सकती है। सो उस वीडियो को चेक करना बिल्कुल मत भूलिएगा एंड वहां पर आपको बहुत नॉलेज प्रोवाइड होने वाली है। अब बात करते हैं इस वीडियो की, तो सबसे पहले आपको एक चेंज दिख रहा होगा इस वीडियो में, इस पूरे स्ट्रक्चर में आपको यहां पर कोई भी रेड कैंडल्स दिख नहीं रही होंगी। रेड कैंडल्स क्यों नहीं दिख रही होंगी, आप देख सकते हैं यहां पर एक ग्रीन कैंडल है और एक ब्लैक कैंडल है। तो मैंने कुछ स्ट्रक्चर थोड़ा सा चेंज करा है अपने चार्ट्स पे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं इक्विटी मार्केट से ज्यादा अभी फॉरेक्स, मतलब फॉरेक्स करेंसीज पे एंड क्रिप्टोस पे बहुत ट्रेड कर रहा हूं। तो वहां पर जो मैं पैटर्न को फॉलो कर रहा था, तो मैंने सोचा कि अब इक्विटी मार्केट पे उसे फॉलो करना चाहिए। कुछ ऐसे इंडिकेटर्स थे जो मैंने वहां फॉलो करता हूं, यहां फॉलो नहीं करता हूं, बट मैंने जब उन्हें यहां पर अप्लाई करा है इक्विटी मार्केट के अंदर, तो बहुत बढ़िया रिजल्ट्स मिल रहे हैं। उस वीडियो पे जो वो वाली मैंने वीडियो बना रखी है उस पे आपको कुछ झलक दिखेगी कुछ ऐसे इंडिकेटर की जहां पर आपको लगेगा कि हाँ ये बेनिफिशियल है। सो डेफिनेटली आने वाले टाइम पे मैं उसके बारे में बताऊंगा कि वो इंडिकेटर क्या है, कैसे ट्रेड कर सकते हो। डेफिनेटली कुछ सीखने को आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले स्टॉक की बात करते हैं जिसका नाम है बंधन बैंक। बंधन बैंक बाय करने की सलाह दी जा रही है। आप देख सकते हैं कंसिस्टेंट फॉल, उसके बाद एक अपमूव, अपमूव में कंसोलिडेट करा, उसके बाद नीचे आया and it formed a double bottom type of pattern. इसने डबल बॉटम पैटर्न को फॉर्म करा है और आज जो ये छोटा सा गैप था, ये आप गैप देख रहे हैं, इस गैप को फिल करके इसके ऊपर क्लोजिंग दिया, यानी कि जो एक पॉसिबल हर्डल था उस हर्डल को ऊपर की तरफ क्लोजिंग देने में कामयाब हो गया। अब बात करते हैं कि इसका नेक्स्ट हर्डल कहां पर आ सकता है, तो हम एक टॉप टू बॉटम एक फिबोनाची बनाते हैं एंड आई पर्सनली थिंक इसका जो सेकंड टारगेट होगा वो अराउंड अराउंड होगा इस लेवल के आसपास तक का, ठीक है। सो हम लोग मान के चलते हैं कि अगर मैं बाइंग करना चाहूंगा इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर तो मेरा 340 तक का टारगेट मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं। अब देखिए प्रोबेबली ये कल तक नहीं आ सकता, ठीक है, होने को कल भी आ सकता है, बट अगर कल नहीं आता तो आप स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर होल्ड कर सकते हो और प्रोबेबली ये शायद कल या फिर परसों तक आपको रिजल्ट दे दे। ठीक है, double bottom type of pattern है, डेफिनेटली एक अच्छा रिस्पॉन्स आपको देकर ही जाएगा। और होने के लिए अगर इसने डबल बॉटम पैटर्न को बहुत अच्छे से फॉलो करा तो यहां से एग्जैक्ट अपने इस प्राइस से सौ रुपए तक की भी अपसाइड ये दे सकता है। सो लेट्स होप कि अपने डबल बॉटम पैटर्न को फॉलो करें और हम इसे दो तीन दिन के अंदर अंदर बार बार अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करने की कोशिश करें। सो, बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। यहां पर मैं आप लोगों को जो भी लेवल्स है Telegram पे अपलोड कर दूंगा। आप जब भी कल मार्केट पे ओपन हो, होगी उससे पहले पहले आपके पास Telegram Channel पे buying entry plus target plus stop loss ये तीनों चीजें अवेलेबल होंगी। तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे हमारा लिंक है, आप जाके हमें वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस अगर आप हमें पर्सनली ज्वाइन करना चाहते हैं हमारी पेड सर्विस के लिए, जो कि हम लोग मई से स्टार्ट कर रहे हैं, तो भी आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। नीचे नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, WhatsApp Number है, आप हमें वहां पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, या फिर मैंने एक सेपरेटेड डेडिकेटेड वीडियो भी बना रखी है मई पे लिए, वो भी मैं यहां पर वीडियो शो कर दूंगा, आपको वो भी मिल जाएगी। Let's move to our next stock, that is Bharti Airtel. Bharti Airtel पे आप यहां क्लियरली देख सकते हैं कि ये पर्टिकुलर स्टॉक जो है, यहां पर आप सबसे पहले मैं आप लोगों को खुद ही दिखाना चाहूंगा, इसने एक बहुत बढ़िया ब्रेकआउट दिया, उसके बाद एग्जैक्ट इस लेवल पे इसने सपोर्ट लिया, eventually it gave a breakout, दोबारा नीचे आया। दोबारा नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं इसने यहां रीटेस्ट करा, फिर एक बार नीचे गया, फिर यहां रीटेस्ट करा, फिर नीचे गया, फिर retest. It kindly formed a inverse head and shoulder pattern. एक कंसिस्टेंट फॉल के बाद बॉटम पे एक inverse head and shoulder pattern बना रहा है, which is a very good sign in this particular stock. ठीक है, आप देख सकते हैं जैसे कि पहले जो सपोर्ट था that become resistance as well, which is very good sign. अब अगर जब ये लेवल ब्रेक होगा, जैसे ही लेवल ब्रेक होगा, हम लोग एक बढ़िया अपमूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो, अभी करंट प्राइस जो ट्रेड कर रहा है भारती एयरटेल का, वो ट्रेड कर रहा है अराउंड 544 के आसपास तक का। आई थिंक यहां पर से आपको 10-15 रुपए आराम से दे सकता है, अगर जो लेवल मैं आप लोगों को Telegram पे दूंगा वो लेवल क्रॉस करता है तभी। ठीक है, let's move to our next stock, that is CUB, City Union Bank. ये पर्टिकुलर स्टॉक भी मुझे अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं कि कंसिस्टेंट चैनल के अंदर ये ट्रेड कर रहा था और उसके बाद इसने क्लियर ब्रेकआउट दिया है। ब्रेकआउट देने के बाद आप यहां देख सकते हैं ये इस रेंज के अंदर थोड़ा सा अटक चुका है। ठीक है, लेट मी शो यू, ये इस रेंज के अंदर अटक चुका था और इवेंचुअली इसका भी ब्रेकआउट इसने आज के दिन दे दिया है। सो मैं आप लोगों को Telegram Channel पे एक लेवल दूंगा, अगर वो लेवल ब्रेकआउट होता है तो आप वहां पर बाइंग कर सकते हैं। ठीक है, स्टॉक का नाम है सिटी यूनियन बैंक, इसका जो शॉर्ट फॉर्म है, जो सिंबल है उसे हम बोलते हैं CUB। ठीक है, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टॉक की तरफ, दैट इज सिंजीन। ठीक है, Just wait a second, S Y N है, सॉरी क्या सिंजिन की बात कर रहा हूं मैं। एंड सिंजिन पे आप यहां क्लियरली देख सकते हैं कि ये स्टॉक किस तरीके से परफॉर्मेंस दे रहा है। ये कुछ ऐसा एक इंडिकेटर है, डोंट वरी, मैं इसके बारे में आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा, बट आप इस इंडिकेटर से बस एक ही बात समझेगा, ठीक है। First of all let me remove that indicator, आपको ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगी। आपने देखा था इंडिकेटर ने एक रेड कलर की लाइन यहां ड्रॉ कर रखी थी। वो लाइन ड्रॉ करने का रीजन क्या था, वो बता रही थी कि इस लेवल पे, इस लाइन पे सबसे ज्यादा प्रेशर है, इस लाइन पे सबसे ज्यादा वॉल्यूम है। अगर ये ब्रेकआउट देता है, इसके ऊपर क्लोजिंग आ जाती है तो बहुत बढ़िया अपमूव हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो मेरा नेक्स्ट टारगेट जो होगा वो प्रोबेबली होगा इस लेवल के आसपास तक, यानी कि 620 का। तो मैं लेवल बता दूंगा किसके ऊपर आपको बाय करना है, तो आपको बढ़िया टारगेट्स इसके अंदर मिल सकते हैं, ठीक है। सो डोंट वरी, आप देख सकते हैं कि एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है बहुत टाइम से, एक ऊपर की तरफ मूव दी, कम से कम 10 दिन हो गए इसे एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करते हुए। अगर इसका ब्रेकआउट आता है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हम इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकती है। Let's move to our next stock, that is NH. यहां पर भी आप क्लियरली देख सकते हैं कि एक सिंपल ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ करी हुई है और एग्जैक्टली इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रहा है ये पर्टिकुलर स्टॉक। प्लस 200 डे के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को भी ये रिस्पेक्ट करके डबल बॉटम क्रिएट करके यहां से ऊपर जाने की मूवमेंट कर रहा है, which is a very good sign, ठीक है। स्टॉक अच्छा है, हम यहां पर एक बाइंग डेफिनेटली कर सकते हैं। प्लस ये एक फार्मा सेक्टर का कंपनी का स्टॉक है, तो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसमें बुलिश मूवमेंट हम लोग आ सकती है, ठीक है। अगर मैं एक ये ट्रेंड लाइन टॉप से यहां तक बनाता तो इसका क्लियरली एक ब्रेकआउट हम लोगों ने आज के दिन एक्सपेक्ट करा है, which is a very good sign. तो यहां पर हम लोग एक फ्रेश बाइंग पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं और एग्जैक्टली अपने टॉप पे ही क्लोज करा है, which is also a very good sign. So मैं आप लोगों को Telegram पे लेवल बता दूंगा, यहां पर हम डेफिनेटली बाइंग कर सकते हैं किस लेवल पे। स्टॉक का नाम है नराया हृदयल्ला और इसका शॉर्ट फॉर्म यहाँ की सिंबल है एनएच। अगर आप एनएच भी डालेंगे तो आपको डेफिनेटली वो स्टॉक का नाम मिल जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं NIFTY/BANK NIFTY की। तो जिस तरीके से आज हम लोगों ने मूवमेंट देखी है NIFTY/BANK NIFTY के अंदर, यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा है, ये एक सिंपल रेंज के अंदर काम कर रहा है और एग्जैक्ट अपनी अपनी रेंज के टॉप तक तो पहुंचा नहीं है, बट अपने प्रीवियस स्विंग हाई ये देख सकते हैं, ये इसका प्रीवियस स्विंग हाई है और ये इसका अभी का हाई है। अगर इसने अपने प्रीवियस स्विंग हाई को क्रॉस करके ऊपर चला गया तो यानी कि एक फ्रेश बाइंग पोजीशन इनिशिएट हो सकती है और इसका फ्रेश पोजीशन मतलब यानी कि इसका जो प्रीवियस स्विंग है वो एग्जैक्ट 15,000 का है। अब आता है इंपॉर्टेंट चीज, स्टॉक देखिए पूरी चीज समझने वाली है, क्या ट्रेंड चेंज हो चुका है? मैं बोलूंगा नहीं, ट्रेंड अभी भी चेंज नहीं हुआ है। पॉइंट टू नोट आप देखिएगा, up move downfall, up move previous high को क्रॉस नहीं कर रहा, प्रीवियस लो को क्रॉस कर रहा है, प्रीवियस हाई को क्रॉस नहीं कर रहा, प्रीवियस लो को ब्रेक कर रहा है, lower lows and lower highs form कर रहा है। अभी ये ट्रेंड आया है, मैं एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूं आप लोगों के लिए, अगर ये लाइन को ब्रेक कर देता है, ये वाली एक मैंने लाइन बना रखी है, अगर इस लाइन को ये ब्रेक करके ऊपर निकल गया तो हम कह सकते हैं every dip is a very good opportunity to buy index. But अगर ये यहां से नीचे गिरना स्टार्ट हुआ तो दोबारा हम लोग अपने प्रीवियस लो को ब्रेक होते हुए देख सकते हैं। ये सारी चीजें हम लोगों को रखनी है। बट मैं एक चीज और बताना चाहूंगा, अब जो रिवाइवल के केसेस हो रहे हैं, जो कोरोना हम कोविड के केसेस देख रहे हैं, जिस तरीके से जो लोग ठीक हो रहे हैं उसके केसेस भी जल्दी जल्दी बढ़ रहे हैं, which is a very good sign. लोग अपना ध्यान रखने। अब फर्स्ट मई से एक इंपॉर्टेंट चीज और है, फर्स्ट मई से कोविड वैक्सीन 18 अबव के ऊपर भी लोगों को लगना स्टार्ट हो जाएंगी। मैं नीचे एक लिंक डाल दूंगा, उस लिंक पे आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। आप अपना रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो आप जैसे ही जाएंगे वहां पर आपको एक डेट मिलेगी, उस डेट पे आप कभी भी जाएंगे हैंड टू हैंड आपको वैक्सीन लग जाएगी। ये चीज इंपॉर्टेंट है गाइस, ये आपको डेफिनेटली करना है, आपको आपकी फैमिली का ध्यान रखना है। और मैं आपको कोशिश करना ज्यादातर कि अपनी दुकान, अपने ऑफिस पे मत जाइएगा, छुट्टी ले सकते हैं या फिर जितना अवॉइड कर सकते हैं करेगा, और घर पे रहने की कोशिश करेगा। गर्म पानी जरूर पिएगा और कुछ मेडिसिन हैं वो भी आप ले सकते हैं, विटामिन सी की, जिंक की, जो आपकी हेल्थ को स्ट्रॉन्ग कर सकती है, ठीक है। तो ये स्टॉक भी, ये इंडेक्स भी हम कर सकते हैं। बट अब बात करते हैं कल के दिन क्या करना है, जो कि मार्केट एक्सपायरी है। क्लियरली आप देख सकते हो अप मूव हम लोगों को कंटिन्यूसली देखने को मिल रही है। ये एक हर्डल है जो कि प्रीवियस स्विंग हाई का है। अब यहां पर अगर मैं एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करता हूं फ्रॉम टॉप टू बॉटम, तो आप यहां देख सकते हैं एग्जैक्ट 886% का रिट्रेसमेंट लेवल मिला, जो कि एक बियरिश साइन है। अगर अब कल क्या करना है वो मैं आपको बता रहा हूं। अगर कल ये ब्रेक करता है एट फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड का, <coughs> सॉरी गाइस, अगर ये <coughs> सॉरी सो अगर ये 14,900 का लेवल ब्रेक करता है, सो अगर इसके ऊपर क्लोजिंग मिलती है तभी बात कर रहे हैं, तो आप अपना टारगेट बना सकते हैं 14,980 का। क्या बोला मैंने? अगर 14,900 के ऊपर क्लोजिंग मिलती है तो 14,980 तक का आपका टारगेट हो सकता है। बट ये बात ध्यान से सुनेगा, बट अगर आपको कल क्या करना है, मैं एक स्ट्रैटेजी आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, अगर ये वर्क करती है तो please do let me know. Let's open one minute time frame, ठीक है। वन मिनट का टाइम फ्रेम मैंने ओपन कर रखा है। अब आपको करना क्या, कल आपको सबसे पहली चीज जैसे ही 9:15 पे मार्केट ओपन हो आपको यह चीज देखनी है, ठीक है। ऑब्जर्व करिएगा, जो लोग रिस्क ले सकते हैं वो ट्रेड करने की कोशिश करेगा, ठीक है। करना क्या है, जैसे आपको फर्स्ट छह कैंडल्स देखनी है, एक मिनट की फर्स्ट छह कैंडल, यानी कि अगर 9:15 पे स्टार्ट हो रहा है तो 9:15 से 9:21 की छह कैंडल हो गई। ये छह कैंडल सबसे पहले बनने दीजिएगा, ठीक है। For example first, second, third, fourth, fifth and sixth, ये टोटल छह कैंडल अभी बनी है, मार्केट ओपन हुई है। Let's assume करना क्या है, जो हमारी सिक्स्थ कैंडल और जो हमारी फिफ्थ कैंडल है उसका बॉटम और हमारा टॉप, ये बॉटम और टॉप हमने ले लिया है। क्या ले लिया? बॉटम और टॉप हमने ले लिया। फिफ्थ और सिक्स्थ कैंडल का बॉटम और टॉप हमने ले लेना है, ठीक है।
तो यहाँ पर जैसे अगर हमने देखा इसके ऊपर एक कैंडल की क्लोजिंग आ रही है, हम लोग बाय कर लेंगे। अगर इस कैंडल के नीचे, इस जोन के नीचे कैंडल क्लोजिंग कर रहा है एक मिनट की, तो हम लोग सेल करके चल सकते हैं। आप पॉइंट समझ रहे हैं मैं आपको क्या बता रहा हूं? <clears throat> दोबारा बता रहा हूं, अगर ये छह कैंडल पहले बनने दीजिएगा, जो सेवेंथ कैंडल होगी वो देखना कि फिफ्थ और सिक्स्थ कैंडल का मतलब जो सिक्स्थ कैंडल का बॉटम होगा और जो फिफ्थ कैंडल का हाई होगा उसके ऊपर अगर क्लोजिंग देती है तो बाय और सेल करना है। कल ये करके देखेगा और प्रोबेबली, प्रोबेबली मुझे लग रहा है कल market sideways to down trend रह सकती है। क्या बोला मैंने? साइडवेज टू डाउन ट्रेंड। अगर गैप अप आता है तो सेल करने की सलाह दूंगा, साइडवेज टू डाउन ट्रेंड रह सकती है मार्केट। तो या फिर आप लोग अपना कल कॉल को शॉर्ट कर सकते हैं, यहां पर आपको ज्यादा प्रॉफिट हो सकता है, ठीक है। डायरेक्टली पुट बाय मत करेगा, मार्केट वॉलेटाइल हो सकती है। मार्केट इतनी ज्यादा हैवी मूवमेंट पे ऊपर गई है तो एक बाउंस नीचे से बहुत जल्दी दे सकती है, जिसकी वजह से आपका प्रीमियम डिके और जल्दी हो सकता है। इस पॉइंट को नोट करिएगा। और same goes with bank Nifty, bank Nifty पे भी यही करना है। शुरुआत की छह कैंडल, उसका टॉप और बॉटम लेना, उस पर एक चैनल ड्रॉ कर देना, ऊपर क्लोजिंग या नीचे क्लोजिंग तो बाय। ये याद रखना, जब सेवेंथ कैंडल बन रही होगी, अगर वो ब्रेकआउट दे रही होगी तो ट्रेड मत कर लेना जब तक क्लोजिंग हमें देखने को नहीं मिलती है। इन दी एंड मैं कह रहा हूं हमें कैंडल को ट्रेड करना है एट्थ में, एट्थ कैंडल जो बनेगी उस पर हमें ट्रेड करना है। सिक्स कैंडल बनने देंगे, सेवेंथ कैंडल देखेंगे ब्रेकआउट कहां दे रही है। बाय चांस सेवेंथ कैंडल भी रेंज के अंदर रहती है, कोई ना कोई कैंडल तो कभी ना कभी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देगी, जो भी देगी उसके बाद हमें ट्रेड करना है, ठीक है। Let's open 15 minutes time frame. Clearly यहां पर आप देख सकते हैं स्टॉक ने क्या करा है, सेम टाइप ऑफ चीज है। यहां पर ये जो फॉर्म करा है ये एक मल्टीपल रेजिस्टेंस था जिसके ऊपर ये जाने में कामयाब नहीं हुआ। अगर इसके ऊपर एक कैंडल की क्लोजिंग मिलती है तो हम लोग ट्रेड करेंगे या फिर ट्रेड नहीं करेंगे। मैं सजेस्ट यही करूंगा, इतनी ज्यादा बड़ी मूवमेंट के बाद एक यहां पर हम लोग पॉज देख सकते हैं, एक इनसाइड कैंडल बनने की कोशिश करेगा और इनसाइड कैंडल अगर बनती है तो मतलब अपने टॉप के इस पर्टिकुलर जो टॉप है इस टॉप से थोड़ा सा नीचे बनेगी। तो आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग 33,900, 33,800, 700 की कॉल को शॉर्ट करके काम कर सकते हो अगर मार्केट आपको लगता है साइडवेज टू डाउन ट्रेंड रह सकते हैं, ठीक है। आई होप मैंने आप लोगों को बहुत अच्छा एक्सप्लेन करा होगा। प्लीज लाइक दिस वीडियो, यहां पर मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलती है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Let's aim for 1 lakh subscriber, जिसके लिए मैं बहुत टाइम से, मैं बहुत सालों से वेट कर रहा हूं कि हमारा 1 लाख का सब्सक्राइबर काउंट क्रॉस करे। Please help me with that. मैं आप लोगों के लिए डेडिकेटेड के साथ वीडियोस हर दिन अपलोड कर रहा हूं। मैं देख रहा हूं, मैंने अपना ग्राफ देखा था एंड उसमें मैं देख रहा हूं जितने भी ज्यादातर व्यूअर्स हैं उन लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा। So please do that and it will be very helpful for me.
ठीक है। So thank you guys a lot for watching this video. Like कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स का शेयर कर सकते हैं, एंड प्लीज do comment में मुझे बताएगा कि आपको इस सेटअप, ये चेंज कैसा लग रहा है, ठीक है। सो मैं मिलता हूं आप लोगों से Telegram Channel पर डायरेक्ट। प्लस आप देख सकते हैं दो वीडियोस शो कर रही है, दोनों वीडियोस को देखिएगा। यहां पर मैं अगर आप हमारी सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं, प्लस ये पर्टिकुलर वीडियो जो 10 STOCKS आप लोग मई तक के लिए होल्ड कर सकते हैं। मैं मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।